आज हम आपको गिलहरियों के बारे में कुछ रोचक तथ्य बताएंगे, तो अगर वीडियो पसंद है तो आखिर तक ज़रूर देखिएगा दोस्तों।
Please subscribe for more information.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Power Study चैनल में। और आज हम आपको बहुत ज़्यादा रोचक तथ्य बताएंगे गिलहरियों के बारे में, भारतीय गिलहरियों के बारे में और, और ओवरऑल गिलहरियों के बारे में हम ज़्यादा बातचीत करने वाले हैं। तो अगर आपको नहीं पता है बहुत सारी बातें तो ये वीडियो आपको एंड तक ज़रूर देखनी चाहिए। ये मेरा पर्सनल सजेशन है आपके लिए। गिलहरियों की बात हो रही है तो हम शुरुआत से करते हैं, देखिए इनकी प्रजातियों की। पृथ्वी के ऊपर इनकी जो प्रजातियाँ हैं वो दो सौ पिचासी प्रकार की प्रजातियां इनकी पाई जाती हैं, यानी कि 285 स्पीसीज इनकी पृथ्वी यानी अर्थ पर पाई जाती हैं। ये देखिए कितनी प्यारी लग रही है ये पानी के पास में पीती हुई क्यूट सी गिलहरी। अगर हम बात करते हैं इनकी उम्र की, तो इनका जो लगभग जो जीवन का औसतन समय होता है, यानी साइबेरियन यानी साइबेरियन जो चिंपक्स होते हैं उनका छः से दस साल का होता है लगभग औसतन जीवन का समय काल जो भी होता है। और एल्फिन की मरमोट का जो होता है पंद्रह से अठारह साल का लगभग टाइम होता है। लेकिन भारतीय गिलहरियों यानी कि स्क्वेरल्स का जो औसतन जीवन यानी लाइफ स्पैन है वो आपका दो से चार साल का होता है। और साथ ही साथ में एक खबर और दे देता हूँ कि जब वो नौ महीने की हो जाती है, यानी कि अपने पैदा होने के नौ महीने बाद वो सक्षम हो जाती हैं नई गिलहरी को उत्पन्न करने के लिए, यानी कि अपने बच्चे को पैदा करने के लिए वो तैयार हो जाती हैं अपने जन्म के नौ महीने बाद। ये थी अंदर की बात। अब हम बात करते हैं इनकी प्रकार की, यानी कि ये <clears throat> कहाँ कहाँ चल सकती हैं। जी हाँ, ये ज़मीन पर भी चल सकती हैं, ये दीवार पर भी चढ़ सकती हैं, ये पेड़ पर भी चढ़ सकती हैं। और ये खाने पीने की इनकी बात की जाए तो खान पान इनका मतलब हर प्रकार का होता है, यानी कि ये नॉनवेज भी खा लेती हैं, ये वेजिटेरियन भी होती हैं, अर्थात इन्हें आप ओमनीवोर कह सकते हो। ठीक है दोस्तों, अब इनकी जो बात है वो क्या है, यानी कि ये नॉनवेज में जो खाती हैं ये छोटे मोटे कीट वगैरह, चूहे वगैरह भी खा जाती हैं और ड्राई फ्रूट्स वगैरह खाती हैं, मूंगफली वगैरह खा लेती हैं और भी बहुत सारी जो चीज़ें हैं ये खा सकती हैं। लेकिन इनका जो साउंड होता है, सबसे ज़्यादा इनका साउंड ही होता है, मतलब ये साउंड बहुत ज़्यादा तेज़ निकाल लेती हैं सुबह सुबह। भारत के अंदर ज़रूरी नहीं है कि मुर्गे ही बांग देकर उठाएं, ये भी सुबह सुबह बहुत चिचियाती हैं, यानी कि शोरगुल बहुत ज़्यादा ये भी करती हैं सुबह सुबह। लेकिन ये क्यों करती हैं? इनको इंसानों से खतरा लगता है। जब भी इन्हें खतरा महसूस होता है तो ये अलग-अलग प्रकार के ध्वनियों को उत्पन्न कर कर अपने बाकी सारे साथियों को आगाह करती हैं कि यहाँ पर शायद कोई खतरा है।
और खतरे के टलने के बाद भी ये अलग प्रकार की ध्वनि को निकालती हैं। और इनके साथ में ये Power Study ने खुद एक रिसर्च करके ढूंढा है कि जब गिलहरी सीधी होती है और उसके बाद अगर वो आवाज़ निकालती है तो वो अपनी पूंछ को बिना हिलाए वो आवाज़ नहीं निकाल सकती, यानी कि अर्थात जब भी वो आवाज़ निकालेगी उसकी पूंछ ज़रूर हिलेगी। दोस्तों ये आप नोटिस कर सकते हो। और जिन लोगों को अब ये गिलहरी भी थक गई है और मैं भी थक चुका हूँ, तो जिन भी लोगों को ये वीडियो पसंद आई है वो लाइक करें और सब्सक्राइब करने वाले ज़रा घंटी जो बेल आइकन है ज़रूर दबाएं ताकि आपके पास हमारी हर प्रकार की वीडियो जल्द से जल्द पहुँच जाए। नमस्कार दोस्तों, बाय बाय, फिर मिलेंगे अगली वीडियो।